तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे टेन वेज की जिनसे आपका जो कंप्यूटर है वो सुपर फास्ट बन जाएगा। लेकिन अगर आपके पास दो जी बी ram है और साथ ही में डुओ कोर है और आप चाहते हो कि जी टी ए फाइव खेल सकूं मैं अपने लैपटॉप में इन tricks को यूज़ करके, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। तो देखिए दोस्तों, हमारे पास टेन tricks हैं जिनमें से एट tricks जो होंगी वो सॉफ्टवेयर बेस्ड होंगी और जो दो लास्ट वाली होंगी वो हार्डवेयर बेस्ड होंगी। और जो हार्डवेयर बेस्ड है वो ऑब्वियसली उनमें प्राइस लगेगा, लेकिन जो पहले आठ हैं उनमें वो फ्री है टोटली। तो अगर आप चाहते हो कि आपको बहुत ज़्यादा एक डिफरेंस चाहिए परफॉर्मेंस के अंदर, तो आप लास्ट वाले दो tricks को फॉलो कर सकते हो। लेकिन अगर आपको बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं चाहिए तो पहली आठ tricks आप फॉलो कर सकते हो। लेकिन अगर आप अपने दस साल पुराने लैपटॉप या कंप्यूटर से जी टी ए फाइव खेलना चाहते हो और वो भी फोर के में, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आप सबको पता ही है क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को दबा देना। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं हमारे फर्स्ट पॉइंट की। तो जब हम अपना कंप्यूटर स्विच ऑन करते हैं तो साथ में कुछ ऐप्स जो होते हैं वो साथ में ही ऑन हो जाते हैं, तो उन्हें हमें बंद करना है ताकि हमारा जो कंप्यूटर है वो सिर्फ उसकी विंडोज़ बूट हो, ना कि ऐप्स ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाए। तो उसके लिए आपको जाना है टास्क मैनेजर पर, और टास्क मैनेजर का जो शॉर्टकट है वो है कंट्रोल शिफ्ट और एस्केप। तो आपका जब टास्क मैनेजर खुल जाएगा तो आपको फोर्थ नंबर पर दिखेगा स्टार्टअप। तो स्टार्टअप पर जाना है और जितने भी इनेबल्ड ऐप्स हैं उन्हें आपको डिसेबल कर देना है। यहाँ पे देखिए my S Q L notifier dot E X E, इसका जो स्टार्टअप इम्पैक्ट है वो काफ़ी हाई है और ये इनेबल्ड है। अगर हम इसे बंद कर देते हैं तो इससे हमारा जो कंप्यूटर है वो ज़्यादा जल्दी बूट होगा। तो अब हम इसे डिसेबल कर देंगे। ऐसे ही आपको सभी को डिसेबल कर देना है। तो आगे हम बात करते हैं हमारी सेकंड ट्रिक की, जिसका नाम है डिलीट टेम्परेरी फाइल्स। तो अब हमें जाना है विंडोज़ प्लस are पर, और उसके बाद यहाँ पे जो लिखा हुआ है परसेंट टेम्प परसेंट, इसे आपको टाइप कर देना है। उसके बाद कर देना है ओके। तो यहाँ पे आपकी जितनी भी टेम्परेरी फाइल्स हैं वो ओपन हो जाएंगी। आपको कीबोर्ड पर सिलेक्ट करना है कंट्रोल ए, जिससे कि आपकी सारी फाइल्स सिलेक्ट हो जाएंगी और आपको सिंपली कर देना है डिलीट। और डिलीट करने के बाद आपकी जितनी भी फाइल्स होंगी वो रिसाइकल बिन में जाएंगी, तो आपको रिसाइकल बिन से भी डिलीट कर देना है। तो इसके बाद हम जाते हैं हमारे रिसाइकल बिन में, और यहाँ पे जितनी भी फाइल्स हैं, टेम्परेरी फाइल्स और जितनी भी फाइल्स हैं, हम इन्हें भी डिलीट कर देते हैं। तो दोस्तों इसके बाद हमारी थर्ड ट्रिक है डिस्क क्लीनअप। तो आपको जाना है स्टार्ट बटन पर और वहाँ पे सर्च करना है डिस्क क्लीनअप। तो इसे एंटर करते हैं हम, और हमारी जो विंडोज़ सी ड्राइव है इसे हम सबसे पहले सिलेक्ट कर लेते हैं। आप बाद में बाकी भी ड्राइव्स कर सकते हो, लेकिन मेन ये विंडोज़ सी ड्राइव है, तो इसको हम करेंगे ओके। तो यहाँ पे जितनी भी आपकी टेम्परेरी फाइल्स होंगी, आपकी कैश फाइल्स होंगी और जितनी भी फालतू की फाइल्स होंगी वो डिलीट हो जाएंगी। तो यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है कि आपको कौन-कौन सी फाइल्स डिलीट करनी है। तो जितनी भी आपकी फालतू की फाइल्स हैं आप सभी सिलेक्ट कर लो, और उसके बाद ये देखिए ओके कर दो आप। इसके बाद आपकी जितनी भी फालतू की फाइल्स होंगी वो डिलीट हो जाएंगी। तो अब हमारी फोर्थ ट्रिक पर आते हैं जिसका नाम है एम एस कॉन्फिग। तो आपको स्टार्ट बटन पर जाना है और एम एस कॉन्फिग सर्च करना है। तो जो फर्स्ट रिजल्ट आएगा आपको उसे सिलेक्ट कर लेना है। और तो यहाँ पर हमारे पास एक विंडो खुल गई है, इसके अंदर हमें सेकंड ऑप्शन बूट पर जाना है और यहाँ पे एडवांस ऑप्शंस पर जाना है। तो यहाँ पर मेरे नंबर ऑफ प्रोसेसर्स पहले से ही चेक्ड हैं, अगर आपके अनसिलेक्टेड हैं तो आप इसे सिलेक्ट कर लो और जितना भी मैक्सिमम नंबर है उसे आप सिलेक्ट कर लो। इससे क्या होगा, जब आपका कंप्यूटर बूट होगा तो आपके जितने भी प्रोसेसर्स हैं उन सभी को यूटिलाइज़ किया जाएगा। तो आप ये सेटिंग्स चेंज करने के बाद इसे अप्लाई कर देना, उसके बाद अपना जो कंप्यूटर है उसे रिस्टार्ट कर देना। उसके बाद हमारा फिफ्थ नंबर पर आता है अनइंस्टॉल नेसेसरी प्रोग्राम्स। तो आपको स्टार्ट बटन पर जाना है और अनइंस्टॉल सर्च करना है। तो यहाँ पे अगर आपकी विंडोज़ टेन है तो कंट्रोल पैनल खुल जाएगा, अगर आपकी विंडोज़ इलेवन है तो आपकी सेटिंग्स खुल जाएगी। तो आपके जितने भी फालतू के ऐप्स और सॉफ्टवेयर्स इस कंप्यूटर के अंदर हैं वो आप डिलीट कर दो ताकि आपकी जो हार्ड ड्राइव की स्टोरेज है वो थोड़ी रिड्यूस हो जाए। तो अब हमारा सिक्स्थ पॉइंट आता है जिसका नाम है विजुअल इफेक्ट्स। तो यहाँ पे विंडोज़ टेन और विंडोज़ इलेवन में थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है। तो आपको स्टार्टिंग तो कंट्रोल पैनल से ही करनी है, आपको कंट्रोल पैनल ओपन करना है, सिस्टम एंड सिक्योरिटी के अंदर जाना है और यहाँ पे जो सिस्टम है इसे ओपन कर लेना। अब सिस्टम को ओपन करोगे विंडोज़ 11 के अंदर आपकी सेटिंग्स खुल जाएगी, लेकिन अगर आपके पास विंडोज़ 10 है तो आगे आपकी यही कंट्रोल पैनल के अंदर सेटिंग्स खुल जाएंगी। तो वहाँ पर आपको जाके थोड़ा फाइंड करना है विजुअल इफेक्ट्स टैब को। तो यहाँ पे हम सिस्टम पे जाते हैं, तो यहाँ पर हम सर्च करेंगे विजुअल इफेक्ट्स। तो यहाँ पर हमारे पास देखिए ये कुछ सेटिंग्स है जो कि ऑन हो रखी हैं, इन्हें हम ऑफ कर देंगे जिनसे कि आपकी जो मतलब एनिमेशंस हैं वो कम हो जाएंगी, लेकिन आपकी जो परफॉर्मेंस है वो इंक्रीज़ हो जाएंगी। अगर आपके पास विंडोज़ टेन है तो वहाँ पर आपका विजुअल इफेक्ट्स का जब टैब ओपन होगा तो वहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा एडजस्ट फॉर बेस्ट परफॉर्मेंस। वहाँ पर आपकी जो मतलब विजुअल्स हैं वो थोड़े कम हो जाएंगे, लेकिन आपकी परफॉर्मेंस है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हो जाएगी। तो आपको उसे सिलेक्ट करके अप्लाई कर देना है। अगर विंडोज़ इलेवन है तो सिंपली आप इन सभी को ऑफ कर दो, आपका काम हो जाएगा। तो इसके बाद हमारा सेवन्थ पॉइंट आता है शटडाउन। तो अगर आप लैपटॉप चलाते हो तो अगर आपको कोई काम पड़ गया तो आप सिंपली लैपटॉप की लिड है उसे बंद कर देते हो, यानी कि उसे स्लीप मोड में डाल देते हो, ना कि उसे स्विच ऑफ करते हो। तो आपको हर बार स्विच ऑफ करना है, उसके बाद जब आपको यूज़ करना है तो उसे सिंपली ऑन कर लो। तो ऐसा क्या होगा कि जब आप स्लीप मोड में डालते हो तो उसकी ram मतलब फिल रहती है, लेकिन अगर आप उसे शट डाउन करते हो और दोबारा बूट करते हो तो उसकी ram बिल्कुल फ्रेश होती है। तो इससे क्या होगा कि आपकी जो परफॉर्मेंस है वो आपकी इंक्रीज हो जाएगी। उसके बाद अगर आपका कंप्यूटर बहुत स्लो चल रहा है तो शायद आपके कंप्यूटर के अंदर कोई वायरस भी हो सकता है। तो आपको या तो इनबिल्ट जो हमारा सॉफ्टवेयर है जिसका नाम है एम आर टी, तो आपको स्टार्ट बटन पर जाना है और एम आर टी इस कमांड को रन करना है और आपको एक स्कैन करनी पड़ेगी और इस स्कैन को करने के बाद आपके कंप्यूटर में अगर कोई वायरस की फाइल होगी तो वो आप डिटेक्ट कर सकते हो, तो उसके बाद आप उसे रिमूव कर देना। या फिर अगर आप इनबिल्ट नहीं यूज़ करना चाहते तो आप कोई भी third party antivirus free trial use कर सकते हो, जैसे कि मालवेयर बाइट्स है, वो बढ़िया है, फ्री आपको मिल जाती है ट्रायल उसकी वर्जन, तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हो। तो अगर आपके कंप्यूटर में कोई वायरस है या मालवेयर है तो उसे डिटेक्ट करके आप डिलीट कर देना। उससे भी अगर आपके कंप्यूटर में वायरस होगा तो डिलीट करने के बाद परफॉर्मेंस ऑब्वियसली इंप्रूव होगी। तो अब हमारे एट पॉइंट्स हो चुके हैं जो कि थे हमारे सॉफ्टवेयर बेस्ड। अब हम आते हैं हार्डवेयर बेस्ड पर। तो हमारा नाइन्थ पॉइंट है इंस्टॉल ram. अगर आपके कंप्यूटर के अंदर आठ जी बी की ram है या फिर उससे भी कम है तो आप नई ram डाल सकते हो, चाहे लैपटॉप है चाहे आपका पीसी है। ram तो हम दोनों के अंदर ऑप्शन होता है अपग्रेड करने का, तो आप ram डाल सकते हो जिससे कि आपकी बूट की परफॉर्मेंस या फिर अगर आप मल्टीटास्किंग करते हो, एक टाइम पे काफ़ी ज़्यादा ऐप्स चलाते हो, तो उसमें आपको काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगी। मैंने भी फोर जी बी से एट जी बी अपग्रेड किया है तो मुझे काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिली है। इसकी हम आगे वीडियो लाएंगे कि कैसे सब कुछ करना है। इसके बाद हमारा टेंथ पॉइंट आता है SSD। अब SSD भी काफ़ी तरह की होती है। एक सिंपल 2.5 इंच साटा SSD होती है, सेकंड नंबर पे हमारी M dot two SATA SSD होती है, और जो हमारी थर्ड नंबर पे भी सबसे बेस्ट SSD होती है वो है हमारी N V M E M dot two S S D। लेकिन हम हर लैपटॉप के अंदर या हर पीसी के अंदर कोई भी SSD नहीं लगा सकते हैं, अपनी अपनी कंपेटेबिलिटी होती है। उसके बाद आप उसे इंस्टॉल कर लो, विंडोज़ को उसमें ट्रांसफ़र कर लो, उसके बाद आपको बहुत ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलेगा। तो आगे आने वाली वीडियोस के अंदर हम इसके बारे में आपको प्रैक्टिकल दिखाएंगे करके कि कैसे किया जाता है। मैंने भी SSD पर अपग्रेड किया है तो काफ़ी ज़्यादा मुझे मतलब इंप्रूवमेंट देखने को मिली है। तो दोस्तों यही थी आज की हमारी वीडियो। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको सभी 10 पॉइंट्स काफ़ी अच्छे तरह से समझ आ चुके होंगे। और साथ ही में जो हमारे लास्ट दो पॉइंट्स हैं उनकी हम एक और डेडिकेटेड वीडियो बनाएंगे, पूरा प्रैक्टिकल आपको करके दिखाएंगे कि कैसे करना है और सारी विंडोज़ को कैसे ट्रांसफ़र करना है हार्ड ड्राइव से SSD में। तो ऐसे ही वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को दबा लेना ताकि ऐसे ही वीडियोस आपको मिलती रहें। हम आपके लिए ऐसे वीडियोस लाते रहेंगे और आपका नेट पे खर्चवाते रहेंगे। धन्यवाद।